नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। kvs interview की तैयारी का आज आपका नेक्स्ट वीडियो आया है। आज हम केवीएस के मिशंस के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने केवीएस के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, केवीएस की विजन क्या होता है, डेमो टीचिंग क्या होती है, इंटरव्यू क्या होते हैं, बहुत सारी वीडियो डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक इनसे पहले की क्लासेस को नहीं देखा तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, उन सारी क्लासेस को देख लीजिएगा। ओके, तो आज हम डिस्कस करेंगे what is the mission of KVS. आप जिस संस्था का इंटरव्यू देने जा रहे हैं उस संस्था कैसे टीचर चाहती है, उसका मिशन क्या है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन द्वारा पूछ सकते हैं। स्टार्ट करें अपनी क्लास को। What is the mission of KVS? तो mission of KVS is the to cater the educational needs of children transferable central government including defense and paramilitary persons by providing a common program education. देखिए हमें क्या करना है, केवीएस का मेन एम क्या होता है, एक तो एजुकेशनल नीड ऑफ चिल्ड्रन को कैटर करना है, जो बच्चों की एजुकेशनल शैक्षिक नीड है एजुकेशन, उसको तो कैटर करना ही है, स्पेशली उन बच्चों का जो ट्रांसफरेबल सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, डिफेंस सेक्टर से हो सकते हैं, आपके पैरामिलिट्री सेक्टर से हो सकते हैं, उनको एक कॉमन प्रोग्राम ऑफ एजुकेशन मिल सके। अब मान लीजिए अब आपका सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, अब आपका ट्रांसफ़र हो गया केवीएस में ही, मान लीजिए आप टीचर हैं या आप किसी डिपार्टमेंट में हैं, आपका ट्रांसफ़र हो गया मार्च में। अब आप बताइए आपके बच्चे तो सेशन ऐसा तो नहीं कि जब मार्च में ट्रांसफ़र हो गया आपने बच्चे से कहा कि अब ऐसा करते हैं, अब आपको जब नया सेशन स्टार्ट होगा तब आपका एडमिशन कराया जाएगा, ऐसा नहीं। जिस जहाँ पे आपके बच्चे का ट्रांसफ़र होकर जहाँ पे जाएगा उसको उसी टाइम पे उसी क्लास में एडमिशन मिल जाएगा। केवीएस का एक बहुत बड़ी फैसिलिटीज यही है। तो जब आप केवीएस के बारे में कुछ आंसर दें तो इन सारी चीज़ों को आप जोड़ सकते हैं। ओके, इसके अलावा to pursue excellent and set the pace in the field of school education, हमें क्या करना है, एक्सीलेंस, बहुत अच्छा एक्सीलेंट पेस किसमें, स्कूल एजुकेशन के फील्ड में बहुत अच्छा एक परस्यू करना है, एक्सीलेंस क्रिएट करना है। कौन करते हैं? केवीएस। केवीएस आपके सिर्फ स्कूल एजुकेशन पे फोकस नहीं करता, केवीएस आपकी स्कूली शिक्षा के साथ साथ विभिन्न प्रकार की एक्टिविटी होती है। जैसे अभी कुछ टाइम पहले केवीएस में एक जिज्ञासा कार्यक्रम हुआ था, एक भारत श्रेष्ठ भारत का कार्यक्रम हुआ था, डिफरेंट टाइप के कल्चर्स प्रोग्राम होते रहते हैं। केवीएस में बच्चा सिर्फ ऐसा नहीं कि एकेडमिक, एकेडमिक के साथ साथ को करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी पार्टिसिपेट कराया जाता है। केवीएस में बच्चे एनसीसी में पार्टिसिपेट करते हैं, यहाँ पे नेशनल लेवल के गेम्स होते हैं बच्चे उसमें जाते हैं, स्टेट लेवल के होते हैं उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल में पार्टिसिपेट करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें केवीएस बच्चों में कराता है। ओके, इसके अलावा To initiate and promote experiment and innovation in education collaboration with other bodies. KVS में बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करता है इनोवेशन, इसीलिए केवीएस को क्या बोलते हैं, एजुकेशन लैब बोलते हैं। इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। अगर जैसे आपने क्वेश्चन के आंसर कल दिए थे, why do you want to join KVS, तो आप इसमें इस आंसर को जोड़ सकते हैं, we want to join KVS because KVS are is a educational lab. In this KVS we can we can do different type of experiment, innovation in education. We can collaborate with other bodies. We can we can be a updated modern teacher in KVS. ऐसे आंसर को अपने अपने तरीके से आप कर सकते हैं। जब आपका आंसर अपने तरीके से अलग होगा तभी इंटरव्यूअर को तो रिफ्लेक्ट करेगा। आपको क्या लग रहा है यूट्यूब में जो क्लासेस आप देख रहे हैं दूसरा बंदा वो क्लासेस नहीं देख रहा है, बहुत सारे बंदे देख रहे हो और वो बंदे यही सारे आंसर देंगे जाके। जब आपका आंसर उनसे कुछ अलग होगा तभी तो उन्हें लगेगा ना कि भाई आपको क्यों चूज करें, बहुत सारे बच्चे इंटरव्यू दे रहे हैं, सारे बच्चों को तो नहीं सिलेक्ट किया जाएगा, तो आपको सेलेक्ट करें, आप ऐसा रीजन तो उन्हें दीजिए। ओके, नेक्स्ट उस पर डिस्कस करते हैं। सीबीएसई का फुल फॉर्म क्या होता है, एनसीईआरटी का फुल फॉर्म क्या होता है, बिल्कुल आपको रटे होने चाहिए। और केवीएस आपके किससे एफिलिएटेड है, तो केवीएस आपका सीबीएसई से एफिलिएटेड है, central board of secondary education. और जो जो भी एनसीईआरटी न्यू पॉलिसी लाता है वो सबसे पहले केवीएस में भी अप्लाई करके देखी जाती है। National council of educational research and training इसका फुल फॉर्म होते हैं। ये सारे फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा एनईपी का फुल फॉर्म क्या होता है, कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा। एक गलती जो आपको नहीं करनी, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी होता है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी मत बोल देना, क्योंकि आप सबने इतना पढ़ा है न्यू न्यू करके, न्यू एजुकेशन पॉलिसी उसका नाम नहीं, उसका नाम है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, लेकिन अभी आई तो उसको कई बार क्या बोल देते हैं, न्यू एजुकेशन पॉलिसी। अच्छा ये बताइए न्यू एजुकेशन पॉलिसी कौन सी education policy after independent India, third education policy है in before 1968 and 1986। Who is the chairman of NEP 2020? K Kasturirangan is the chairman of NEP 2020. K Kasturirangan इससे पहले आपके इसरो के चेयरमैन भी रह चुके हैं। अब अच्छा आप बताइए इसरो के इन प्रेजेंट चेयरमैन कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। इसरो के प्रेजेंट चेयरमैन है आपके सोमनाथ जी। हो सकता है कि इससे क्वेश्चन आपके आंसर में पूछेगा। What is the full form ISRO? ISRO जो अपने रॉकेट का प्रक्षेपण कहाँ से करते हैं? श्री हरिको श्री हरिकोटा प्रक्षेपण केंद्र कहाँ पे स्थित है? ऐसे क्वेश्चन के आंसर पूछ सकते हैं। और एज अ टीचर या एज अ स्टूडेंट इतना चीज़ें आपको अपडेट होनी चाहिए। तो मैं आपके करंट के भी कुछ क्लासेस लूँगी, उन सारी क्लासेस को ज़रूर देखिएगा।
थोड़ी सी तबीयत नहीं सही है, वायरल चल रहा है, आप सब भी अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। ओके, आगे डिस्कस करते हैं। To develop the spirit of national integration and create a sense of idealism among children. अब इसमें हम क्या करना है कि एक तो स्पिरिट कैसी, नेशनल इंटीग्रेशन, नेशनल इंटीग्रेशन मतलब राष्ट्रीय एकीकरण, राष्ट्रीयता की भावना का विकास करना है और बच्चों में किस तरह भारतीय कि हम सब कुछ भी हो सकता है, डिफरेंट टाइप के हम स्टेट से होंगे, डिफरेंट टाइप की हमारी लैंग्वेज होगी, डिफरेंट टाइप के हमारे रिलीजन्स होंगे, लेकिन इसके बाद भी हम सब क्या है, इंडियन है। इस पॉइंट को हमें बच्चों में क्रिएट करना है, इस स्पिरिट को, इस तरीके के मोरल वैल्यूज देने हैं। तो आपको केवीएस के स्कूल में मिनी इंडिया देखने को मिलेगा। तो ये भी आप केवीएस के उसमें जब भी कोई पॉइंट जोड़े तो इस तरीके के पॉइंट आप जोड़ सकते हैं। ओके, बाकी के पॉइंट्स हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।